माथे पर तिलक, आंखों में सुरमा, कंधे पर गमछा और महाकाल का नाम। जमीनी स्तर से ज्यादा सोशल मीडिया पर इस गैंग का भौकाल है। विवादित मामलों के सलटने के लिए गैंग का सरगना दुर्लभ सोशल मीडिया पर विज्ञापन देता था। सितंबर 2020 में उसकी गैंगवार में अंत हो गई। दुर्लभ के गैंग ने कभी कोई बड़ा वारदात को अंजाम नहीं दिया है। INSTAGRAM पर आज भी दुर्लभ गैंग के पेज हैं, जिन पर हथियार के साथ पोस्ट डालते हैं। आइए आपको बताते हैं कि 16 साल की उम्र में जुर्म की दुनिया में कदम रखने वाला दुर्लभ कैसे बना लिया इतना बड़ा गैंग। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना समय गंवाए SKM Sky channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को दबाकर ऑल को सिलेक्ट कर लें ताकि अगली वीडियो की जानकारी आपको मिल पाए। आखिरकार दुर्लभ कश्यप कौन था? दुर्लभ कश्यप का जन्म उज्जैन जिले के जीवांजीगंज के अब्दालपुर में 8 नवंबर 2000 ईस्वी को हुआ था। पिता सरकारी नौकरी में और माता टीचर थी। जन्म के बाद दोनों बहुत ही प्यार से इसका नाम दुर्लभ रखा था। पेरेंट्स ने सोचा था कि आगे चलकर यह कुछ अलग करेगा। आखिरकार आगे चलकर दुर्लभ ने कुछ अलग तो जरूर किया, लेकिन परिवार और समाज के लिए नासूर बन गया। दुर्लभ अपनी माँ के करीब रहता था, इसलिए वह माँ के साथ उज्जैन में ही रहता था। पिता किसी कारणवश इंदौर में रहते थे। दुर्लभ उज्जैन में ही रहकर अपनी पढ़ाई कर रहा था। दुर्लभ को नजदीक से जानने वाले बताते हैं कि वह बिल्लियों का शौकीन था। बिल्लियों से दुर्लभ कश्यप को बहुत ही प्यार था। इस दौरान छोटी सी उम्र में ही उसे अपराध का शौक भी चढ़ गया था। सोशल मीडिया की मदद से वह अपनी बदमाशी का प्रचार करता रहा। महज 15 साल की उम्र से उसने हथियार के साथ सोशल मीडिया पर तस्वीर डालना शुरू कर दी। साथ ही लोगों को धमकी भी देता था। इस दौरान सोशल मीडिया पर उसके स्टाइल से प्रभावित होकर लोग उससे जुड़ने लगे। 16 की उम्र में दहशत फैलाने के लिए गैंग तैयार हो गया। सोशल मीडिया के जरिए दुर्लभ कश्यप से लोग जुड़े रहते थे, इससे उसको और बल मिला। अपने साथ युवाओं की भीड़ को बढ़ता देखा दुर्लभ कश्यप ने उज्जैन में अपराध की दुनिया में कदम रख दिया। देखते ही देखते उज्जैन में उसका नाम हो गया। इस गैंग के लोगों का काम करने का अपना एक अलग अंदाज था। उसने छोटी उम्र के लोगों का एक बड़ा गैंग बना लिया था। फेसबुक पर दुर्लभ कश्यप ने विज्ञापन दिया कि कुख्यात बदमाश, हत्यारा, पेशेवर अपराधी किसी भी विवाद के लिए संपर्क करें। दुर्लभ कश्यप गैंग का एक कॉर्पोरेट कंपनी की तरह काम करता था। गैंग का अपना स्टाइल और ड्रेस कोड था। इस गैंग के सभी सदस्य माथे पर तिलक, आंखों में सुरमा और कंधे पर काला गमछा रखते थे। इसके साथ ही गैंग के लोग कभी-कभी काला कपड़ा भी पहनते थे। दुर्लभ कश्यप गैंग के इस स्टाइल को युवा देखकर फैन होते जा रहे थे। पढ़ाई को छोड़कर युवा दुर्लभ गैंग से जुड़े जा रहे थे। 18 वर्ष की उम्र में ही दुर्लभ पर 9 केस संचालित हैं। यह जेल के अंदर रहकर भी गैंग को संचालित करता था। इन सबों के बाद 6 सितंबर बीस को दुर्लभ कश्यप की गैंग का दुनिया से अंत हो गया। तो दोस्तों, मैं एस के मदेशिया आप सभी से विनती करता हूं कि आप लोग फेसबुक या INSTAGRAM हो या अदर सोशल मीडिया हो, किसी भी प्रकार का हथियार लेकर फोटो पोस्ट ना करें, नहीं तो आपको बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम को झेलना पड़ सकता है। और अंत में जाते जाते आप लोगों से एक क्वेश्चन, आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगली वीडियो की जानकारी आपको मिल पाए। दोस्तों, आपके स्क्रीन पे दो वीडियो और दिख रहा होगा। यह भी वीडियो बहुत ही अच्छे तरह से बनाया गया है और इस वीडियो को आप क्लिक करके देख सकते हैं। देखिएगा जरूर एक बार।